ने, हम लोगों ने हमेशा ही इजी टास्क या शॉर्टकट देखने की सोची है, जबकि व्यापार में कोई शॉर्टकट नहीं होता है। घिसना हमें आज भी है, घिसना हमें बाद में भी है, यह आप पे निर्भर करता है कि कब घिसना है। यानी एक्सरसाइज अगर आप इस उम्र से करना शुरू करते हो तो बुढ़ापे में घुटने अच्छे रहेंगे, तब आपको उतनी एक्सरसाइज की जरूरत नहीं रहेगी। लेकिन अगर आप अब एक्सरसाइज नहीं करते हो तो बुढ़ापा आपको, आपके घुटनों को सहलाते सहलाते निकल जाएगा और तब आपको अलग से एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। व्यापार में भी ऐसा ही है, खास करके जब आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट की बात करते हो, जब आप इंटरनेशनल business की बात करते हो, तो इंटरनेशनल business के अंदर भी आपको घिसना पड़ेगा, एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। कोई शॉर्टकट नहीं होता है। जो शॉर्टकट लेता है वो शॉर्टकट में ही निपट जाता है और वही लोग आपको मार्केट में कहते हुए मिलेंगे एक्सपोर्ट इंपोर्ट में कुछ नहीं है, इसमें आदमी बर्बाद हो जाता है। करोड़ों का व्यापार है लेकिन सफल सिर्फ कुछ ही होते हैं। मैं बड़े साफ शब्दों में कह रहा हूं, सफल कुछ ही होते हैं और सफल वही होते हैं जो खुद पे भरोसा करते हैं, जिन्हें खुद की मेहनत पे भरोसा होता है, जिन्हें यह भरोसा होता है कि वो आगे जाके कुछ न कुछ ऐसा कर सकते हैं, वो उस मेहनत को टच कर सकते हैं जो मेहनत उसको सफलता दिला सकती है। सफलता किसी पेड़ पे लटका हुआ फल नहीं है, लेकिन अगर आप उसे फल भी समझो तो उसके लिए पहले उस पेड़ को आपको लगाना होगा, उस पेड़ को सींचना होगा, उसमें खाद डालनी होगी, तब जाके वो जो एक छोटा सा पौधा है वो पेड़ बनेगा और जिस दिन वो पेड़ बनेगा वो आपको सफलता का फल देगा। मेरी कोशिश आप लोगों के साथ में वो हर चीज शेयर करने की होती है जो आपको एक सफल एक्सपोर्टर बना सकती है, जो आपको सफलता के मार्ग पे ले जा सकती है। लेकिन इस कोशिश को निरंतर प्रयास जो है वो आप लोगों को करना होगा, क्योंकि जब निरंतरता ही वो समय है, निरंतरता ही वो कार्य है जो आपको सफलता दिला सकती है। भरोसा खुद पे करना होगा, आत्मविश्वास खुद का होगा, क्योंकि जब तक आपको खुद पे भरोसा नहीं है कोई और भी आप पे भरोसा नहीं करेगा। मार्केट में कभी भी प्रोडक्ट नहीं बिकता है, मार्केट में बिकता है भरोसा। और जब आपके प्रोडक्ट के साथ में आपका भरोसा जुड़ जाएगा तो आपका प्रोडक्ट भी आगे बिकने लग जाएगा। आपको प्रोडक्ट नहीं बेचना है, आपको सिर्फ भरोसा बेचना है। भरोसा बेचना है अपने देश का कि हां, हमारे देश का जो प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी सबसे बढ़िया है। आपको सिर्फ भरोसा बेचना है, आपको यह बताना है कि मेरे प्रोडक्ट की क्वालिटी जो है वो बाकी सबसे बढ़िया है। आपको सिर्फ यह बताना है कि जो मैं दूंगा आपको वो कोई और नहीं दे सकता, और यही भरोसा आपके व्यापार की नींव बनेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ में। जिन लोगों को एसईओ के लिए, सोशल मीडिया के लिए कुछ पूछना हो वो ऑन स्क्रीन नंबर दिए हुए हैं, कॉल कर सकते हो।
जो लोग वेबसाइट बनवाना चाहें वो भी कॉल कर सकते हैं। जिन लोगों की वेबसाइटें पहले से बनी हुई हैं उन लोगों को अब ये जो कीवर्ड हैं वो अपनी वेबसाइट में इंसर्ट करवा लेने चाहिए, क्योंकि मुकद्दर का सिकद्दर इंसान तभी बनता है जब वो मेहनत करता है। मेहनत आपको ही करनी होगी क्योंकि इसका फल भी आपको ही मिलेगा। तो अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों, क्योंकि एक अच्छी चीज शेयर करने से आपका भी नेटवर्क बनता है और वही नेटवर्क आगे चल के business में कन्वर्ट होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ में। जय हिंद, जय भारत।